जी हाँ, RPSC के बारे में बात करेंगे। राजस्थान का वह संवैधानिक निकाय जो राजस्थान के अंदर एम्प्लॉयमेंट जो है, नए सरकारी कर्मचारी है, उन सभी को लेने का काम करता है। RPSC के बारे में इतिहास से शुरू करते हैं। सबसे पहले देखते हैं RPSC जो है इसका इतिहास क्या है। सबसे पहली बात की जाए तो ये एक संवैधानिक निकाय है, है यानी एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है। साथ ही साथ में आपको याद रखना है एक सलाहकारी आयोग है। इसकी स्थापना जो है उसके अंदर सबसे पहले एक अध्यादेश लाया गया 1948 के अंदर, और इसकी स्थापना होती है उन्नीस सौ उनचास के अंदर ऑर्डिनेंस के माध्यम से, और 20 अगस्त उन्नीस सौ उनचास को इसकी स्थापना जयपुर के अंदर हुई। जी हाँ, वर्तमान में इसका कार्यालय अजमेर है, गुगरा घाटी अजमेर, और इसको लाया गया 1 नवंबर 1956। राजस्थान के पूर्ण स्वरूप यानी राजस्थान का पूर्ण रूप से विलय हुआ उसके बाद 1 नवंबर 1956 को RPSC आया अजमेर के अंदर। ध्यान दीजिएगा, इसकी जो स्थापना है उसके लिए एक सिफारिश दी गई जो कि हमारे सत्यनारायण राव समिति है, उनकी सिफारिश के बाद इसको लाया गया कहाँ पर, अजमेर के अंदर। साथियों, यदि हम बात करें कि जब इसकी स्थापना हुई तब इसके सदस्यों की संख्या कितनी थी, तो टोटल 3 लोग थे, जिसमें एक अध्यक्ष होता है और साथ में 2 मेंबर है। वर्तमान के संदर्भ में पूछ लिया जाए कि RPSC के अंदर वर्तमान मेंबर की बात की जाए तो टोटल 8 मेंबर है, जिसमें एक अध्यक्ष और 7 सदस्य है। और RPSC के वर्तमान चेयरपर्सन यानी इनके जो हमारे अध्यक्ष है वो है संजय कुमार श्रोत्रिय, और उनके साथ में 7 और लोग हैं जो कि इनके मेंबर है, जिसमें एक नाम आता है श्रीमती संगीता आर्य, जसवंत सिंह राठी, बाबूलाल कटारा का नाम तो आप सुना ही होगा, मंजू शर्मा, लेफ्टिनेंट केसरी सिंह, कैलाश चंद्र और प्रोफेसर अयूब खान। और कटारा साहब ने अपने बच्चों को, अपने रिश्तेदारों को नौकरी लगाने के चक्कर में RPSC की सदस्यता खो दी है। इन्हें अब वर्तमान में क्या कर दिया गया है, सस्पेंड कर दिया गया है। आप लोगों से अगला प्रश्न पूछ लिया जाए कि RPSC की सदस्य संख्या 8 कब की गई, तो वर्ष है 2013। इस बात को याद रख लीजिएगा। RPSC के सदस्यों की नियुक्ति करते हैं राज्यपाल महोदय। RPSC के सदस्य का जो कार्यकाल होता है वो 6 वर्ष या उनकी हाईएस्ट आयु हो सकती है 62 वर्ष, यानी कोई 58 वर्ष की उम्र के अंदर RPSC मेंबर बनेगा तो वो अधिकतम 4 वर्षों के लिए कार्य कर सकता है, क्योंकि एज लिमिट 62 वो एक्सीड कर जाएगा। और यदि कोई 52 साल की उम्र में बनता है तो 6 वर्ष का कार्यकाल होगा। यदि इस्तीफा देंगे तो किसको देंगे, राज्यपाल को देंगे। सैलरी सवा दाल सवा दो लाख और उससे अलग वेतन भत्ते इसके रहते हैं। ऐसी शानदार अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।